इस वीडियो में हम बात करेंगे साक्षात्कार के समय जो आपसे एक फॉर्म भरवाया जाता है वरीयता क्रम के लिए, उसमें जो पद होते हैं, कितने संख्या है किस पद की और कौन-कौन से पद हैं और एलिजिबिलिटी के साथ आप किस पद के योग्य हैं, वो सब दिया रहता है और आपको भरना होता है वरीयता क्रम की किस पद को आप ऊपर रखना चाहेंगे, अर्थात मेरिट में, मेरिट के अनुसार किस पद को आपको दिया जाए, ये क्रम आपसे मांगा जाता है। तो काफ़ी आप विचार विमर्श इसके लिए करते हैं, अगर नहीं करते हैं तो ये आप गलती करते हैं क्योंकि बाद में जाकर पछताना होता है। मुख्यतः दो कैटेगरी के लोग होते हैं जो जिन आ, सोच विचार करते हैं, विचार विमर्श करते हैं। एक पहली कैटेगरी में वो लोग होते हैं जो जिनका अंतिम लक्ष्य यूपीएससी होता है, वो UPPCS में अपना एक जगह जो है प्लेस सिक्योर करना चाहते हैं और उसके साथ चूँकि अधिकारी यहाँ बन जाते हैं, उसके बाद वो पूरी लगन के साथ यूपीएससी में लगना चाहते हैं। और दूसरे कैटेगरी के वो लोग होते हैं जिनकी या तो एज चली गई होती है या फिर अपने ही प्रदेश में वो जॉब करना चाहते हैं, किसी भी चाहे पॉलिटिकल रीज़न हो चाहे जो रीज़न हो, होम सिकनेस हो चाहे जो हो, वो UPPCS को ही अंतिम लक्ष्य मान के चलते हैं। तो दो कैटेगरी के लोग हैं, दोनों के लिए हम दोनों कैटेगरी के छात्रों के लिए ये वीडियो बना रहे हैं और बताते चलेंगे कि आपको कौन सा पद किस क्रम में रखना चाहिए। तो चलिए देर न करते हुए, जो कि प्रोफाइल बहुत ज़्यादा हम प्रोफाइल पे बात नहीं करेंगे, सिर्फ इस वीडियो में कौन-कौन सी पोस्ट है उनकी छोटी-छोटी बात प्रोफाइल में और क्यों आपको पहले स्थान दूसरे स्थान पे रखना चाहिए, इस पर हम बात करते हुए आगे बढ़ें बढ़ेंगे। और हमारे सभी मित्र जो साक्षात्कार दे रहे हैं, जो इस वीडियो को देख रहे हैं, वो उसी अनुसार अपने पद क्रम को भर लें। तो सबसे पहले तो आपको डिप्टी कलेक्टर भरना है। डिप्टी कलेक्टर जितने भी पीसीएस में पोस्ट हैं इसकी बराबरी का कोई पोस्ट नहीं है, मतलब ये एमिनेंट पावर तहसील के अंदर इनकी होती है, मजिस्ट्रेट की पावर भी मिली होती है, प्रशासनिक अधिकारी की पावर होती है, राजस्व विभाग के सर्वोच्च अधिकारी तहसील स्तर पे होते हैं और अपनी फुल पावर का इस्तेमाल करते हैं। मतलब बहुत ही बढ़िया पोस्ट है, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, ठीक है। जैसा मज़ा जिला जिले स्तर पर जिलाधिकारी लेता है, वही आनंद आपको डिप्टी कलेक्टर के तौर पर तहसील स्तर पर आएगा। तो डिप्टी कलेक्टर को पहले स्थान रखना है, बिल्कुल सोचना ही नहीं है किसी विषय में, पहले स्थान पर रखिए। फिर दूसरे स्थान पे एआरटीओ, बहुत समय बाद इसकी डिमांड बहुत रहती है कई कारणों से, तो एआरटीओ को आप दूसरे स्थान पे रखिए, ठीक है, दूसरे स्थान पे सभी लोग रखिए, आप आराम से यहाँ तैयारी भी कर सकते हैं, ऐसी कोई डिस्टर्बेंस वाली पोस्ट नहीं है ये। भले ही यहाँ पर कहा जाता है, एक अपवाद है इसके साथ, जिस पोस्ट में पैसे कमाई बहुत होती है उस पोस्ट पे पढ़ाई आप नहीं हो पाई, शांति नहीं होती, लेकिन ये पोस्ट में आप शांतिपूर्ण रूप से भी रह सकते हैं, चाहे आपकी इच्छा के ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है, दोनों चीज़ें हैं यहाँ पे। तो दूसरा एआरटीओ का पोस्ट है, अच्छा पोस्ट है, इसको रखिए। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के लिए अगर आप योग्य हैं जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी, अगर आप योग्य हैं तो इसको तीसरे स्थान पर रखिएगा। ध्यान रखिएगा, अगर इस पद के योग्य हैं, इसकी योग्यता आपके सामने लिखी है कि स्नातको स्नातकोत्तर मतलब पीजी डिग्री इसके लिए अनिवार्य है। अगर आप पीजी हैं तो इसको रखिएगा तीसरे स्थान पे, ओके। अगर नहीं है तो तीसरे स्थान पर आप रखिएगा जिला पंचायत राज अधिकारी को, यहीं कहीं होगा जिला पंचायत राज अधिकारी। वन सेकेंड दोस्तों, जिला पंचायत राज अधिकारी कहाँ पर है भाई, है या नहीं इस बार मैं बता देता हूँ। जी ये सातवें नंबर पे है ये, इसको आप तीसरे नंबर पे रखिएगा। अगर बीएसए बेसिक शिक्षा अधिकारी उसके योग्य हैं तो तीसरे पे उसको रखिएगा, अगर नहीं है तो तीसरे स्थान पे जिला पंचायत राज अधिकारी हैं। अगर बीएसए है तो तीसरे नंबर पे उसको, चौथे नंबर पे इसको रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर विधि आपके पास, विधि के स्नातक हैं आप लोग तो उपनिबंधक का पद है, इसको आप रखिएगा इसके बाद पाँचवें स्थान पे। जिला पंचायत राज अधिकारी बहुत ही बढ़िया पोस्ट है, वो भी जैसे कि आपको जिला पंचायत राज अधिकारी का मुख्य काम होता है जिले स्तर पर जो जिला पंचायतों में जो वर्क आते हैं उनका अधीक्षण एक प्रकार से वो जिला पंचायत अध्यक्ष जो होता है उसके साथ मिलकर काम करते हैं ये, और काफ़ी जिम्मेदारीपूर्ण इनको काम दिया जाता है। काफ़ी बजटिंग भी आपको प्राप्त होगी, काफ़ी कुछ आप कर सकते हो अपने एरिया में, जो भी जहाँ भी आपकी नियुक्ति होगी, आगे भी चांसेस रहते हैं। मतलब बहुत ही संतुष्टिपूर्ण पद है और काफ़ी आपको पावर वहाँ पर समझ में भी आएगी, अधिकारी के रूप में आप जाने भी जाओगे। तो ये पद अच्छा है, इसको आप रखिएगा तीसरे स्थान पे, ठीक है। उपनिबंधक का पद हमने आपको बताया कि इसके बाद आप पाँचवें स्थान पे उपनिबंधक को रखिएगा। उपनिबंधक के बाद अधीक्षक, ये जो जिला वाला, जेल वाला है, ठीक है, अधीक्षक कारागार, बहुत ही अच्छी पोस्ट है, ठीक है। बहुत इस पोस्ट के बारे में काफ़ी लोगों को नहीं पता है, बहुत क्रीम पोस्ट है ये। आराम से तैयारी करिए, जेल में सुधार करिए, जेल में जो भी बजट आता है आप ही के पास आता है, काफ़ी स्कोप है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आप, और एक तो पुलिस विभाग के भी आप आला अधिकारी, डिप्टी एसपी का पद नहीं है तो यहाँ पर आप वो भी थोड़ा सा आनंद उस पद का भी ले सकते हो। तो अधीक्षक कारागार ये पोस्ट अच्छी है, इसको आप भरिएगा। इसके बाद अगर इसके भी योग्य हैं, थोड़ा सा इसमें आ, कुछ शारीरिक आपकी क्षमता मांगा होगा, वो देख करके आप लोग इसको भरिएगा। अधीक्षक कारागार, इसको छठे स्थान पर रखिए।
उसके बाद आप जिला समाज कल्याण अधिकारी बनिए, समाज का कल्याण करिए, ठीक है। आप इसको सातवें स्थान पर रखिए। वरिष्ठ प्रवक्ता का पद है, उसको भी आप लोग भर सकते हैं। इसके अगर आप उसके योग्य हैं तो इसके बाद जस्ट भर सकते हैं। इसमें कुछ बी एड एम एड कुछ मांगा होगा आपको, है ना, बी एड मांगा है ना, पीजी के साथ बी एड। तो जो लोग इसके योग्य हैं इसके बाद आठवें स्थान पे इसको भर दें। अगर नहीं योग्य हैं, इसके बाद सहायक क्षमायुक्त है, उसके भी, उसमें भी कुछ योग्यता मांगी होगी। इसको आप वाणिज्य या विधि एक विषय के रूप में मांगा है, तो जो लोग विषय है उनका वरिष्ठ प्रवक्ता सहायक समायुक्त तो उसी क्रम में अपने रख सकते हैं, ठीक है। ये सब स्पेशल पोस्ट हैं, इसको आप ऊपर क्रम में यहाँ क्रमानुसार अपनी योग्यता के अनुसार रखिए ना। उसके बाद सहायक आयुक्त असिस्टेंट कमिश्नर इंडस्ट्री उद्योग, तो सहायक आयुक्त उद्योग ये नौवें स्थान पे यहाँ पर, इसको आप इसके बाद रखिएगा, अर्थात दसवें स्थान पे रखिएगा। यहाँ पे क्या है, तो असिस्टेंट कमिश्नर की उपाधि आपको मिली रहेगी, ऊपर से आप तैयारी भी आगे की कर सकते हैं, बहुत ही शांतिपूर्ण जॉब है। इसके बाद जिला कार्यक्रम अधिकारी रखिए, जो लोग इस पद के योग्य हों, पैसा कमाना चाहते हैं तो थोड़ा सा ऊपर रख दीजिएगा, उद्योग के ऊपर रख दीजिएगा, ठीक है। जो लोग योग्यता धारण करते हैं समाजशास्त्र या समाज विज्ञान जो भी मांगा है, ठीक है, आप देख लीजिए, इसको आप उसी क्रम में रखिए। उसके बाद जो है आपका पद आता है सांख्यिकी अधिकारी का। अगर सांख्यिकी अधिकारी आप लोग वो पद के योग्य हैं तो सांख्यिकी अधिकारी, बहुत सारे आजकल देखिए स्पेशल पोस्ट बहुत ज़्यादा आ रही है ना, तो आपको इसी में मैनेज करना है। सांख्यिकी अधिकारी का है तो चौवन सौ ग्रेड पे है, इसलिए हम इसको ऊपर रखवा रहे हैं। शांतिपूर्ण जॉब है, आगे की तैयारी आप जारी रख सकते हैं, ठीक। सोलहवें स्थान पे ये हो गया। फिर उसके बाद सॉरी, ये कौन सा स्थान, बारहवां हुआ। इसके बाद आप रखिए जिला पूर्ति अधिकारी। इसी क्रम में जिला पूर्ति अधिकारी के बाद ये जिला पूर्ति अधिकारी है, ठीक है, शांतिपूर्ण है और अगर आप कुछ करना चाहते हैं इसमें स्कोप भी है, ठीक है, समझ रहे होंगे आप लोग। जिला खाद्य विपणन अधिकारी इसके जस्ट बाद रखिए, इसमें भी वही स्कोप है जो खाद्य और जो पूर्ति में है। इसके बाद आप लोग जो लोग सिर्फ पीसीएस को अपना लक्ष्य मानते हैं और एसडीएम वो किसी भी हाल में बनना ही चाहते हैं, तो एक बात ध्यान से सुनिएगा, नायब तहसीलदार के पोस्ट को आप लोग अंडर एस्टिमेट मत करिएगा। नायब तहसीलदार की जो पोस्ट है दोस्तों, कहाँ गई, ये जो चौबीसवें स्थान पे सबसे अंतिम स्थान पे है, ये एसडीएम के बाद एकमात्र ऐसी पोस्ट है जिसको मजिस्ट्रेट की उपाधि मिलती है, जिस, जिसकी गाड़ी में मजिस्ट्रेट लिखा होता है। एक गाड़ी मिलेगी, एक आपको अर्दली मिलेगा जो मुकुट पहने रहता है, तो थोड़ा सा प्रशासनिक भले ही ग्रेड पे आपको कम नज़र आ रहा होगा इसका, लेकिन पावरफुल पोस्ट है। ये भी तहसील की एज ए मजिस्ट्रेट रहता है, स्कोप है, प्रमोशन है, तहसीलदार एटलीस्ट आप बन ही जाओगे चार पाँच दस साल में, ठीक है, तहसीलदार बन जाओगे। तहसीलदार सबसे बड़ी पोस्ट होता है। एक तहसील जो तहसील का ऑफिस होती है उसका जो है सब कुछ मालिक होता है, सर्वे सर्वा। हालाँकि तहसील स्तर का सबसे बड़ा अधिकारी एसडीएम होता है, वो सबकी मीटिंग लेता है। आगे चलकर आप डिप्टी कलेक्टर तक बन सकते हो, अगर एज है तो एडीएम तक इसमें बन सकते हो आप नायब तहसीलदार से। तो इस पोस्ट को बहुत, इस पोस्ट को मैं अलग रख रहा हूँ, आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ कि इसको आप किस नंबर पर रख सकते हो। एक बात है दोस्तों, अगर आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो थोड़ा सा ये पोस्ट आपको कठिनाई उत्पन्न करेगा, बहुत वर्क होता है। ये कहिए कि जो जिलाधिकारी होता है वो एसडीएम को फोर्स करेगा, एसडीएम डायरेक्ट जो है नायब तहसीलदार को फोर्स करेगा। तो कुछ भी अगर आप ऐसे क्षेत्र में हैं जो बहुत ही भड़का हुआ है, दंगे फंगे होते रहते हैं, तो वहाँ तो एकदम जीना हराम हो जाएगा। और सरकार अमूमन आजकल प्रत्येक काम नायब तहसीलदार से ले रही है, तो इसलिए थोड़ा वर्किंग पोस्ट है। ठीक, अंतिम बार भर रहे हैं तो नायब तहसीलदार को थोड़ा ऊपर भरिएगा, क्योंकि फिर आपके पास डिप्टी कलेक्टर बनने के और चांसेस नहीं रहेंगे। यही एक रास्ता हो सकता है। तो इसको आप आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ कि किस रैंक पर आप रखते हैं। काफ़ी लोग होते हैं इसको एसडीएम और डिप्टी एसपी के बाद थर्ड पोजीशन पे रखते हैं। क्यों? क्योंकि मजिस्ट्रेट कहलाना चाहते हैं, वो सुविधा गाड़ी वगैरह की, बेंगलोर की और अर्दली की सुविधा चाहते हैं। तो ये जो है पोस्ट आपके लिए बहुत अच्छी है, पावरफुल पोस्ट है, ठीक है। इसका ग्रेड पे बस आप लोग देखते हो तो ये थोड़ी सी सैलरी, जो सरकारी सैलरी है वो थोड़ी कम है, बाकी सब कुछ है। ओके, तो इसको मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि किस नंबर पे आप रखना चाहते हो। बाकी सारी चीज़ें हमने आपको इसके बारे में बता दी। इसके बाद जो बचता है आपका यात्री और मालकर अधिकारी है, इसमें भी आप आगे चलकर एआरटीओ बन जाओगे, तो ये पोस्ट भी अच्छी है, यात्री और मालकर, ठीक है। इसमें आगे चलकर प्रमोशन आपका एआरटीओ में हो जाएगा, तो ये भी अच्छा है, पद ठीक है ये, इसको भी आप देख सकते हो, ठीक है। शांतिपूर्ण ये भी है, बहुत ज़्यादा हो हल्ला नहीं है, ऑफिस टाइम में ही बस आपको वर्क है। बाकी बचे हुए जो पोस्ट हैं, एक आपका जिला युवा कल्याण अधिकारी है, जिला प्रशासनिक अधिकारी है, बाल विकास परियोजना अधिकारी सीडीपीओ जिसको बोलते हैं, श्रम प्रवर्तन अधिकारी है, रोजगार जिला रोजगार सहायता अधिकारी है, जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी, जिला दिव्यांगजन कल्याण अधिकारी, जिला अल्पसंख्यक वर्ग कल्याण अधिकारी, उसको आप लोग ग्रेड पे के अनुसार ही रख लीजिएगा, क्योंकि उसमें कुछ विशेष है नहीं, है ना। आपकी एक पोस्ट रहेगी, ऑफिस रहेगा, ऑफिस आना जाना बस वही है, ऑफिशियल पूरी तरीके से क्लर्कियल पोस्ट है, तो उसको आप उसी किसी भी क्रम में रख सकते हैं अपने अनुसार। और तैयारी वहाँ पे आपकी अच्छी हो सकती है, ऐसा नहीं कि वो पोस्ट पाने के बाद आपका कुछ नुकसान होगा, तैयारी आपकी अच्छी हो सकती है आगे यूपीएससी वगैरह की, तो उन सबको आप उसी क्रम में रख लीजिएगा। मेन मेन पोस्ट जो ऊपर की थी मैंने आपको बता दिया, डिप्टी एसपी की पोस्ट इस बार है नहीं, ठीक है। तो आगे एक हम सीरीज चालू करेंगे जिसमें एक एक पोस्ट के बारे में प्रोफाइल, इस पोस्ट पे जो भी व्यक्ति हैं वर्तमान में कार्यरत हैं उनसे उस पोस्ट के बारे में कुछ गूढ़ जानकारी भी लेंगे, क्या-क्या चुनौतियां हैं और क्या-क्या बातें हैं। फिलहाल आप लोग अब भी अगर कोई प्रॉब्लम हो इंटरव्यू वालों को जो साक्षात्कार दे रहे हैं, वो nine four five three double seven five zero three nine मेरा व्हाट्सअप नंबर है। प्राइवेट हमको मैसेज करके वो और भी कुछ अगर जानना चाहते हो तो पदों के बारे में जान सकते हैं। और आशा है, उम्मीद है आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।